Class eight social science chapter number fifteen को हम लोग पढ़ रहे थे India marches ahead. Part one इसका अपलोड हो चुका था, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो पिन कमेंट में उसका लिंक डला हुआ है, आप उसको पहले देख लीजिए ताकि चैप्टर को कनेक्ट करने में आपको आसानी हो। DAV स्कूल के लिए अब तक जितना वीडियो अपलोड हुआ है सब आपको इस चैनल के PLAYLIST में मिल जाएगा। यहाँ पर सब video subject wise class wise अच्छे से अरेंज करके रखा हुआ है। यहाँ पर नए वीडियोस भी ऐड होते रहते हैं, इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि उनका भी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। इस चैप्टर में स्टार्टिंग के तीन टॉपिक्स हमने पार्ट वन में कवर कर लिया था, ये सब आपको पार्ट वन में मिल जाएगा। आज जो हम लोग सबसे पहला टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका टाइटल है India on the path of progress. तो चलिए सबसे पहले टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। आराम से बैठ जाइए, पूरे क्लास को अटेंड कीजिए और हर एक टॉपिक को अच्छे समझिए। 1947 जब हमारे भारत को आज़ादी मिली तब से लेकर आज तक इंडियन इकोनॉमी में बहुत सारे बदलाव हुए हैं। इंडिया का इकोनॉमी बहुत हद तक सुधरा है। आज़ादी के समय भारत में बहुत ज़्यादा गरीबी थी, अधिकतर लोग अशिक्षित थे, वो लोग पढ़े लिखे भी नहीं थे और लगता नहीं था कि भारत का डेवलपमेंट हो पाएगा। लेकिन इसके बावजूद भी इंडिया में बहुत बड़े-बड़े इंफ्रास्ट्रक्चरल अपग्रेडेशन किए गए, उन सभी आधारभूत संरचनाओं का विकास किया गया जिसकी जरूरत एक देश को होती है। जैसे कि पूरे देश में रोड और रेलवे का नेटवर्क बिछाने का प्रयास किया जाने लगा ताकि ट्रांसपोर्टेशन को ईजी किया जा सके। बड़े-बड़े पोर्ट्स बनाए जाने लगे ताकि भारत में जो भी सामान बनता है उसे एक्सपोर्ट किया जा सके। छोटे से छोटे गांव को भी इलेक्ट्रीफाई करने की कोशिश की गई और वो सभी कदम उठाए गए जिससे कि भारत का विकास किया जा सकता था। बहुत से लोगों ने ये प्रेडिक्ट किया था, उनका मानना था कि भारत में जो डाइवर्सिटी है, जो अलग-अलग कल्चर, अलग-अलग religion, caste, language, custom, identity के लोग रहते हैं, इस वजह से भारत एक यूनाइटेड डेमोक्रेटिक कंट्री की तरह सरवाइव ही नहीं कर पाएगा। भारत कुछ समय के बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में फिर से बट जाएगा। लेकिन उनका ये प्रेडिक्शन गलत साबित हुआ। बहुत सारे इंटरनल और एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स के बावजूद भी इंडिया एक नेशन की तरह सरवाइव कर पाया और हम लोग एक यूनिफाइड आइडेंटिटी मेंटेन करके रख पाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारा प्रोग्रेस उस रेट से नहीं हो पाया जिस रेट से होना चाहिए था, because of terrorism and cross border attacks. एक तो इंडिया में ऐसे लोग फंस कर रह गए थे जिनका हॉबी ही होता है पब्लिक प्लेस में फटकर बहत्तर हुर के पास जाने का, और जो लोग इंडिया से बाहर जाकर अपना एक अलग देश बना चुके थे उनको भी सुकून नहीं था, वो लोग भी बाहर से हमेशा अटैक करते रहते थे। खैर, इन सब कठिनाइयों के बाद भी हमारा इकोनॉमिक प्रोग्रेस होता रहा। हमने अपने प्रोडक्शन को एक्सपेंड किया, अपना प्रोडक्शन बढ़ाया और हमने हर फील्ड में अपने आप को डाइवर्सिफाई किया, चाहे वो इंडस्ट्री हो या एग्रीकल्चर हो। हमारी सरकारों ने वैसे सभी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए जिसकी ज़रूरत एक इंडस्ट्री को पड़ती है, क्योंकि इंडस्ट्री एक तरह से कंट्री का बैकबोन होता है, कंट्री के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होता है।
जैसे कि सरकार ने पावर के लिए काम किया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए काम किया, कम्युनिकेशन के क्षेत्र में काम किया और ट्रांसपोर्ट के लिए काम किया ताकि इंडस्ट्रीज़ को बढ़ावा दिया जा सके। भारत सरकार ने कुछ ऐसी नीतियाँ भी बनाई जिससे कि इंडिजीनियस इंडस्ट्रीज़ को बढ़ावा दिया जा सके। इंडिजीनियस इंडस्ट्रीज़ ऐसे इंडस्ट्रीज़ को कहते हैं जो कि खुद हमारे देश का हो, विदेशी ना हो। जिस देश के पास खुद का इंडस्ट्री होता है, जो अपने यूज़ का सामान खुद ही बनाता है, उसका विकास ज़्यादा तेज़ी से होता है। इसीलिए सरकार ने ऐसे लोगों को सहायता भी दी जो कि इंडस्ट्रीज़ बनाना चाहते थे। एग्रीकल्चर सेक्टर में भी कई सारे बदलाव किए गए, जैसे कि एग्रीकल्चर का मैकेनाइजेशन किया गया। जो काम पहले लोग किया करते थे उसको मशीन से किया जाने लगा। इरिगेशन के लिए बहुत सारे फैसिलिटीज़ दिए गए ताकि पानी पटाने में कोई दिक्कत ना हो। फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल किया जाने लगा ताकि मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाया जा सके और तरह तरह के रिसर्च किए जाने लगे जिससे कि एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को बूस्ट मिल सके। इन सब चीज़ों के कारण फ़ायदा भी हुआ। एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन अचानक से बढ़ गया, उसका क्वालिटी भी अच्छा हो गया और क्वांटिटी, उसकी मात्रा भी बढ़ गई। ये सभी प्रोग्रेस और डेवलपमेंट ग्रीन रिवॉल्यूशन और वाइट रिवॉल्यूशन के कारण हुए थे। ग्रीन रिवॉल्यूशन वो समय था जब कृषि में नए नए तकनीकों का इस्तेमाल किया जाने लगा था, जिससे कि कृषि उत्पाद में काफ़ी हद तक बढ़ोतरी हुई थी। और वाइट रिवॉल्यूशन वो समय था जब मवेशियों के पालन पोषण के लिए नए नए तकनीकों का इस्तेमाल किया जाने लगा था, जिससे कि मिल्क प्रोडक्शन को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिला था। अब चलिए इस वाले do you know को पढ़ लेते हैं। इसमें बताया जा रहा है कि इंडिया का इकोनॉमी वैसे तो काफ़ी तेज़ी से डेवलप होते जा रहा है, लेकिन अगर हम इंडिया को किसी दूसरे डेवलप्ड कंट्री से कंपेयर करें तो इंडिया को अभी भी हर सेक्टर में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। जैसे कि जापान को ही देख लीजिए, जो कि बहुत छोटा कंट्री है, इंडिया के मुकाबले तो बहुत छोटा कंट्री है, लेकिन वहाँ पर टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट जिस रेट से हो रहा है उस हिसाब से इंडिया अभी भी जापान से बहुत पीछे है। इंडिया ने डेवलपमेंट के लिए उस रास्ते को अपनाया जो कि कभी यूएसएसआर फॉलो करता था। यूएसएसआर कुछ कंट्रीज़ का एक ग्रुप हुआ करता था जिसमें कि सबसे बड़ा कंट्री था रशिया और इसके अलावा कुछ छोटे-छोटे देश आते थे। इंडिया में भी फाइव ईयर प्लान्स बनाया जाने लगा ताकि सिस्टमेटिक तरीके से हर सेक्टर का विकास किया जा सके। इस प्लान को बनाने के लिए प्लानिंग कमीशन को स्थापित किया गया 1950 में और सबसे पहला फाइव ईयर प्लान बनाया गया 1951 से 1956 के लिए। इस प्लान को भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने बनाया था। 2015 में बारहवीं बार ये फाइव ईयर प्लान बनाया गया और उसके बाद प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस कर दिया गया नीति आयोग से। अब प्लानिंग कमीशन नाम का कोई भी ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में नहीं है, अब नीति आयोग वही काम करती है। इस वाले do you know में देखिए नीति आयोग के बारे में बताया गया है। नीति, इसका फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India. ये इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है, इसको याद रखिएगा। इसको 2015 में बनाया गया था। इसको पॉलिसी थिंक टैंक भी कहते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। थिंक टैंक कहने का मतलब हुआ कि भारत के विकास के लिए क्या-क्या कदम उठाने चाहिए, ये सोचने का काम करता है नीति आयोग। नीति आयोग को नरेंद्र मोदी की सरकार ने स्थापित किया था जब 2015 में वो पावर में आए थे और इसने प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस कर दिया था। प्लानिंग कमीशन जो था ना, वो टॉप डाउन मॉडल पर काम करता था। टॉप डाउन मॉडल कहने का मतलब हुआ कि जितना भी स्ट्रेटजी बनाना होता था, जितना भी डिसीजन मेकिंग होता था, वो सब टॉप लेवल पर ही होता था और उसी को नीचे सभी लेवल्स पर फॉलो करना होता था। ऐसे में जब central government five year plan बनाती थी तो उसके नीचे जो स्टेट्स आते थे वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाते थे। इसी बात को ध्यान में रखते हुए नीति आयोग की स्थापना की गई ताकि भारत के स्टेट गवर्नमेंट भी भारत की इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग प्रोसेसेस में हिस्सा ले सके। नीति आयोग एक तरह से बॉटम अप अप्रोच पर जोर डालने का प्रयास है, जो कि टॉप डाउन मॉडल के जस्ट अपोजिट है। इसमें निचले लेवल पर जो अथॉरिटीज़ होते हैं उनके पास भी अधिकार होता है कि वो भी पॉलिसी मेकिंग में पार्टिसिपेट कर सके और भारत को एक कोऑपरेटिव फेडरेशन बनाया जा सके। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इंडियन डेमोक्रेसी, यानी कि भारत का लोकतंत्र। भारत आज़ाद होने के बाद कौन सा रास्ता अपनाएगा, इसका प्लानिंग पहले ही हो गया था, जब फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था उसी समय। पहले से ही हमारा लक्ष्य था कि भारत को एक सॉवरेन नेशन बनाया जाए, एक ऐसा कंट्री बनाया जाए जिस पर किसी दूसरे देश का प्रभाव न हो और पावर किसी एक व्यक्ति को देने के बजाय आम लोगों के हाथों में दिया जाए, मतलब इंडिया को डेमोक्रेटिक कंट्री बनाया जाए। इसीलिए इंडिया ने डेमोक्रेसी को चुना। एज अ डेमोक्रेटिक कंट्री हमारे लिए ज़रूरी था कि हम लोग एक ऐसा सिस्टम बनाए जो कि हर सेक्शन ऑफ सोसाइटी, समाज के हर वर्ग को रिप्रेजेंट करे। लोग चाहे किसी भी कम्युनिटी के हो, किसी भी रिलीजन के हो या कोई भी लैंग्वेज बोलते हो, उनको इक्वल स्टेटस मिले। इक्वालिटी का मतलब स्टेटस भी इक्वल होना चाहिए, समाज में उनका स्तर भी बराबर होना चाहिए और उनको अपॉर्चुनिटी भी बराबरी से मिलना चाहिए। हर चीज़ में उनको बराबरी से मौका मिलना चाहिए, बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के, बिना किसी तरह के भेदभाव के। इन सब के अलावा हमारी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ने समाज के जो पिछड़े वर्ग के लोग थे, जैसे कि S C, S T, O B C, इनके हितों की रक्षा के लिए भी बहुत सारे कदम उठाए। 1947 में जब भारत को आज़ादी मिली थी तो इंडिया का पॉपुलेशन 400 मिलियन था, लेकिन अब ये पॉपुलेशन लगभग तीन गुना हो चुका है। अब इंडिया का पॉपुलेशन 1.3 बिलियन से भी ज़्यादा हो चुका है। कांग्रेस पार्टी के जवाहरलाल नेहरू, जो कि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, उन्होंने सरकार की बागडोर को आज़ादी के बाद से 1964 तक संभाला। लेकिन 1967 वो साल था जिस समय इंडियन पॉलिटिक्स में बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आया। उस समय कुछ स्टेट पार्टीज उभर कर आ गए। यही वो समय था जब इंडियन पॉलिटिक्स का एक्चुअल डेमोक्रेटाइजेशन हुआ। भारत असल में एक लोकतांत्रिक देश बन पाया। उससे पहले तो वही राजा वाला ही सिस्टम था। हम लोग तो फालतू में बॉलीवुड को गरियाते हैं, असली नेपोटिज्म तो यहाँ पे चल रहा था। परिवार में कोई बच्चा जन्म लिया, अले ले ले अब इसको प्रधानमंत्री बनाया जाएगा, और घुमा फिरा के भारत के लोगों को भी उसी को चुनना पड़ता था। इंडियन पॉलिटिक्स में गांधी फैमिली का डोमिनेशन पहली बार 1977 में खत्म हुआ, जब भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई बने, जो कि जनता पार्टी के थे। इस तरह के बड़े बड़े चेंजेस और चैलेंजेस के बाद भी इंडियन डेमोक्रेसी बिखरा नहीं और अब तक भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री, एक स्ट्रांग डेमोक्रेटिक कंट्री बना हुआ है। इंडियन डेमोक्रेसी आज तक सक्सेसफुली काम करते आ रहा है, केवल दो सालों को छोड़कर।
इमरजेंसी इम्पोज कर दिया गया था 1975 में इंदिरा गांधी के द्वारा, जो कि उस समय की प्रधानमंत्री थी। और ये इमरजेंसी 1975 से 1977 तक चला था। 1977 के बाद कुछ दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज़ पावर को कंट्रोल करने में कामयाब हो जाते हैं और किसी तरह से इंडिया को टूटने से बचाते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो ज़्यादा समय तक गवर्नमेंट में नहीं रह पाते हैं, क्योंकि उनके पास उतनी सीट्स नहीं होती है। सीट्स की कमी की वजह से ही अब के समय में हमें कोएलिशन गवर्नमेंट और पॉलिटिकल फ्रंट या अलायंसेस बनते हुए दिखाई देते हैं। जब किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास उतना सीट नहीं होता है ताकि वो गवर्नमेंट बना सके तो दो या दो से अधिक पॉलिटिकल पार्टीज़ एक साथ आ जाते हैं और उनका सीट एक साथ एडअप हो जाता है। ऐसा दो तरीकों से होता है। फ्रंट तब बनता है जब बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ इलेक्शन लड़ने से पहले ही एक साथ आ जाते हैं और कोएलिशन तब बनता है जब बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ इलेक्शन लड़ने के बाद एक साथ आकर गवर्नमेंट बना लेते हैं। चलिए फ्रंट और कोएलिशन दोनों को एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लेते हैं इलेक्शन होने वाला है और तीन पॉलिटिकल पार्टीज़ है, ए, बी और सी। अगर इलेक्शन से पहले तीनों पॉलिटिकल पार्टीज़ अलग अलग लड़ती है, चुनाव प्रचार के दौरान एक दूसरे को गरियाती भी है और इलेक्शन के बाद अगर ज़रूरत के हिसाब का सीट नहीं मिलता है तो कोई दो पॉलिटिकल पार्टीज़ अगर एक साथ आ जाती है तो इसको कहते हैं कोएलिशन। लेकिन अगर यही दोनों पार्टी इलेक्शन से पहले ही साथ आ जाती है, पब्लिक को कह देती है कि हम लोग साथ हैं, हम लोग एक साथ इलेक्शन लड़ रहे हैं, आपको वोट देना है तो हमको दीजिए या इसको दीजिए, बात बराबर है, तो उसको कहते हैं फ्रंट। सपोर्टिंग पार्टीज या तो गवर्नमेंट को ज्वाइन करती है या तो बाहर से ही सपोर्ट करती है। ये इस पर डिपेंड करता है कि अलायंस या फ्रंट जो भी बना है वो किस कंडीशन पर बना है। अगर पार्टी ए और पार्टी बी दोनों एक साथ इस कंडीशन पर आए हैं कि इससे पाँच मंत्री बनेगा और इससे दस मंत्री बनेगा तो इलेक्शन के बाद ऐसा करना होता है। और ऐसा भी कंडीशन हो सकता है कि ए और बी पार्टी दोनों एक साथ आते हैं लेकिन बी का कोई भी मंत्री नहीं बनता है, बी बाहर से ही बस ए का सपोर्ट करता है। ऐसी परिस्थितियों के कारण मल्टी पार्टी सिस्टम मतलब एक से ज़्यादा पार्टी का होना डेमोक्रेसी का एक्सेस बन चुका है, डेमोक्रेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है। ऐसे में गवर्नमेंट को अकाउंटेबल होना पड़ता है, उसको समय समय पर जवाब देना पड़ता है, वो जनता से डरती है एक तरह से और जनता के नीड्स और एक्सपेक्टेशन पूरे होने का चांस ज़्यादा हो जाता है। इसी वजह से दुनिया के दूसरे फेडरल सिस्टम के तरह ही इंडिया में भी दो तरह के पॉलिटिकल पार्टीज़ होते हैं। कुछ ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज़ होते हैं जो कि नेशनल लेवल पर इलेक्शन लड़ते हैं और कुछ ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज़ होते हैं जो कि स्टेट या रीजनल लेवल पर इलेक्शन लड़ते हैं। एग्जाम्पल के लिए Indian National Congress, Bharatiya Janata Party, Communist Party of India, ये सब नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज़ है, ये पूरे देश में इलेक्शन लड़ती है। वहीं कुछ ऐसे पार्टीज़ है जिन्हें स्टेट पार्टीज़ या रीजनल पार्टीज़ कहा जाता है, जैसे कि बहुजन समाज पार्टी जो कि उत्तर प्रदेश की पार्टी है, शिरोमणि अकाली दल जो कि पंजाब की पार्टी है, राष्ट्रीय जनता दल जो कि बिहार की है, नेशनल कॉन्फ्रेंस जो कि कहाँ की है, National Conference Jammu and Kashmir की थी।
इस फोटो में देखिए डिफरेंट नेशनल पार्टीज और उनके पॉलिटिकल सिंबल दिए गए हैं और रीजनल पार्टीज और उनके भी पॉलिटिकल सिंबल्स दिए गए हैं। जितने भी नेशनल या स्टेट पार्टीज होते हैं उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा रिकॉग्नाइज किया जाता है। उनको स्टेट पार्टी या नेशनल पार्टी का टाइटल तभी मिलता है जब वो इलेक्शन कमीशन के क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। क्या-क्या ऐसे क्राइटेरिया है जिससे कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को नेशनल पार्टी या स्टेट पार्टी कहा जा सकता है, उसके बारे में इस वाले do you know में बताया गया है। पहला कंडीशन है कि अगर कोई पार्टी कम से कम 6% वोट ले आती है लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन में और 2 सीट्स जीत जाती है, तब उस पार्टी को स्टेट पार्टी या रीजनल पार्टी का दर्जा मिल जाता है। ये क्राइटेरिया केवल स्टेट या रीजनल पार्टी के लिए है, नेशनल पार्टी के लिए क्राइटेरिया यहाँ पर दिया गया है। अगर कोई पार्टी कम से कम 6% वोट ले आती है टोटल वोट्स का लोकसभा इलेक्शन में या असेंबली इलेक्शन में और लोकसभा में कम से कम 4 सीट जीत जाती है, तो ऐसे पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दे दिया जाता है। अब आपके लिए एक छोटा सा टास्क है, आपको कमेंट में एक रीजनल पार्टी का नाम लिखना है और एक नेशनल पार्टी का नाम लिखना है। पॉलिटिकल पार्टीज, चाहे वो नेशनल पार्टी हो या रीजनल पार्टी हो, उनको डेमोक्रेसी का एक्सिस माना जाता है। ये डेमोक्रेसी को मजबूत करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इनको रेगुलेट करने का काम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का होता है, जो कि एक ऑटोनॉमस कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है। ये एक ऐसा संवैधानिक संस्थान है जो कि ऑटोनॉमस है। ऑटोनॉमस कहने का मतलब हुआ ऐसा संस्थान जिस पर किसी दूसरे संस्थान का कोई कंट्रोल ना हो। इलेक्शन कमीशन ही वो अथॉरिटी है जो कि इंडिया में होने वाले सभी इलेक्शंस को रेगुलेट करता है। सोचिए अगर इलेक्शन कमीशन नहीं होता तो जो पॉलिटिकल पार्टी पावर में आती वही पॉलिटिकल पार्टी पावर में रह जाती, क्योंकि हर बार किसी न किसी तरह से वही इलेक्शन जीत जाती। ऐसा ना हो इसके लिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी इलेक्शन कमीशन के पास होता है और इसके लिए वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की मदद लेता है, जिसको शॉर्ट में ईवीएम कहते हैं। ईवीएम एक ऐसा मशीन होता है जो कि वोटिंग को काफ़ी सिंपल और सिक्योर बना देता है। ऐसे में बूथ कैप्चर होना इम्पॉसिबल हो जाता है। इंडिया का पॉपुलेशन 1.3 बिलियन से ज़्यादा हो चुका है और इसमें से लगभग 800 मिलियन लोग वोटिंग के लिए एलिजिबल है, मतलब उनके पास वोट देने का अधिकार है, वो वोट दे सकते हैं। इसीलिए इंडिया को लार्जेस्ट डेमोक्रेसी कहा जा सकता है पूरी दुनिया का, और ये है भी। तो फाइनली हमने पार्ट 1 और 2 मिलाकर यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। इसके बाद अंतिम के 4 टॉपिक्स बचे, इसको हम लोग पार्ट 3 में पढ़ लेंगे। पार्ट 3 भी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपकी क्लास के SST का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको एक लाइन से हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।